और अब कॉंग्रेस से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर लोग सभा चुनाओ के लिहाद से आपको बता दू कॉंग्रेस एक बार फिर से पुराने चैरों पर दाओ केलती हुई दिखाई दे रही है सूत्रों के मताबिक राहुल गांधी वाइनाट से चुनाव लड़ेंगे और इस बात पर कॉंग्रेस की केंद्री चुनाव समिती की बैखक में मोहर लगाई गई है इतना ही नहीं कॉंग्रेस तभी मौझूदा स्लांसुदों को टिकेट एक बार फिर से दे सकती है हाला कि दिल्ली की सीटों पर अभी कोई फैसला नहीं हो पाया है कॉंग्रेस नेता केसी वेनुगोपाल ने बताया कि केरल, करनाटक, तेलंगाना, छतीस गर्ड, दिल्ली और लक्षद्रीप की सीटे फाइनल हो चुकी है जिनका अपचारिक एलान जल्द हो जाएगा तो वहीं कॉंग्रेस नेता दीपक बाबरिया ने ये कहा कि 11 मार्च को एक बार फिर से केंडरे चुनाव समिती की बैठक होने जा रही है दिसक्रशन हुआ और बाद में जो हैं वैव सीजी का ओपिनियन था कि इसके बारे में 11 तारीकों फिर से डिसक्रशन वहाँ तो आज पेंडिंग हो गाए जाए कोई थोड़ा सा डिस्क्रशन जरू से हुआ एक प्राइजल जैसा हुआ फिर बाद में से इट वस्ट ऑपीनियन ऑफ तो सीजी कि यह किसे बार बोर देल कि उस रिस्ट्रिक्टेट्ट तो तो उसमें वैजेंडा में भी नहीं तो ग्यारा अफ तारीकों कि चुनाव जीतने की स्थिती में है उसको पार्टी आदेशित करेंगे वो चुनाव लड़ेगा अंतिम रणने सीजी लेगी और मुझे लगता बहुत जल्द सपस्ट पस्ट पर एक वक्ते पर सीजी का भी यह जिए पूरे जिन जिन स्टेट्स का डिसक्रशन था सभी कि आगया है जैसे मैंने का एक अच्छा सार्थक पॉजिटिव अट्मॉस्पर में डिसक्रशन हुआ और सब पहलों पर हमने अपना ध्यान केंदित किया खरगे साब आधनी सोनी गानी जी सबी सीजी के मेंबर्स हम सब लोग ने लंबी चर्चा करी है जैसे ही निर्णय को लेगे ऐसी से आप उसी कर देगा है रक्षा के मुद्धे पर पीजेपी के सवालों का जवाब भी दिया के बारे में अफ़आएं पहलाई मंगाल के संदेश खाली का नाम पांच जनवरी के बाद जर्चा में आया था उधर संदेश खाली जाने की कोशिश कर रही बीजेपी ने था लॉकेट चिटर जी को हिरासत में लिये जाने के बाद बीजेपी की महिला मोर्चा की कारेकर्टाओं ने हंगामा कर दिया कुल कता में प्रदर्शन के दौरान बीजेपी महिला मोर्चा की कारेकर्टा पुलिस से भिड़ गई और न्यू टाउन थाने के बाहर जम कर हंगामा किया लोकेट चिटर जी को हिरासत में ले जाने से भड़की बीजेपी महिला मोर्चा की कारेकर्टाओं ने ठाने के अंदर गुसने की कोशिश की लेकिन उनका सामना वहां मौझूद महिला पुलिस कर्मियों से हो गया महिला पुलिस कर्मियों ने बीजेपी कारेकर्टाओं को रोक दिया इसके बाद उनका घुस्सा और ज़्यादा बढ़क गया इसके बाद उन्होंने ममता बेनरजी की पार्टी टीमसी और पश्चिमंगाल पुलिस के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी हंगामा कर रही बीजेपी महिला मोर्चा की कारेकर्टाओं ने थाने के सामने पुलिस की एक गाड़ी को भी गेर लिया काफी देर तक नारेबाजी और पुलिस वालों से धक्का मुक्की करने के बाद बीजेपी कारेकर्टा सड़क पर बैट गई संदेश खाली जाने की कोशिश कर रही बीजेपी नेता लॉकेट चेचरजी समेथ बीजेपी की कई दूसरी महिला नेताओं को कोलकता के न्यू टाउन में हिरासत में ले लिया गया बीजेपी ने आरोप लगाया कि टीमसी के इशारे पर पश्चमंगाल पुलिस जान बूच कर बीजेपी के कारकरताओं और नेताओं को जेल में बंद कर रही है क्योंकि टीमसी से सस्पेंड हो चुके शाजांशेख पर संदेश खाली पहुंची ईडी की टीम पर हमला करवाने का आरोप लगा था और इस हमले के 50 से जादा दिन बीतने के बाद शाजांशेख को उत्तर 24 पर गना के मिनाखां से गिरफतार किया गया था इसके बाद शाजांशेख को CID की कस्टडी में भेज दिया गया था लेकिन मामला ED की टीम पर हमले का था इसलिए एक दिन पहले CBI को शाजांशेख की कस्टडी मिल गई थी और कड़ी सुरक्षा के बीच शाजांशेख को कुलकता में CBI के दफ्तर में लाए गया CBI के अधिकारी जब उने लेकर गाड़ी से उतरे तो उनकी बोडी लैंग्विज पहले जैसी ही नज़र आई लेकिन इस बार उन्हें दोनों तरफ से CBI अधिकारियों ने पकड़ा हुआ था और वो शाजांशेख को लेकर अंदर चले सुत्रों ने बताये कि CBI की टीम ने सुबह शाजांशेख से पूस्ताच शुरू कर दी क्योंकि रात में शाजांशेख ने बार बार अपनी तबियत खराब होने का अवाला दिया और इसलिए उन्हें रात में आराम करने दिया गया और सुबह उनसे सवाल पूछे गए लेकिन शाजांशेख से इस पूस्ताच के लिए CBI को CID दफ्तर के चक्कर काटने पड़े थे होरा प्राम करने दिया होला इसलिए जणिया थे बार बार इसलिए CBI का ऑटने वाला पूस्ताच करने प्यांशेख उन्हें अवाला दिया की अवाले की जाशावचार की अवाले में ऑए